बिस्मिल्लाहराण वाइ अस्सलाम अलेकम वीवर्स, इंट्रड़क्शन तू सी प्लस प्रोग्रामिंग स्रीज के इस वीडियो के अब साथ मैं हमास अब अब तो वीवर्स आज के लेक्ट्चर के अदर जो टॉपक आज हम कवर करेंगे वो एजिए कमपाउंट असाइन्में अपरेटर तो पिछले वीडियो के अंदर हमने जो टॉपक कवर किया थे वो था असाइन्मेंट स्टेटमेंट और उसके साथ हमने कवर किया था कमपाउंट असाइन्मेंट स्टेटमेंट आज हम करेंगे कमपाउंट असाइन्मेंट अपरेटर के होते हैं तो स्टार्ट कर जिसके थ्रू आप multiply कर सकते हैं, divide कर सकते हैं, subtract कर सकते हैं या value को add कर सकते हैं और उसके बाद value जो है ना किसी variable को assign कर सकते हैं The compound assignment operator are used for this purpose A compound assignment operator is the combination of arithmetic operator and the assignment operator compound assignment operator जो है ना वो combination होता है Alithmetric operator का और assignment operator का उसके बाद the assignment operator always come to the right of assignment operator हमेशा आपका जो assignment operator है वो right side पे आएगा जब कि arithmetic operator आपका left side पे यानिके वो appear होगा in C pluses the commonly used compound assignment operator are plus equal to minus equal to multiply equal to divided equal to to modulus equal to जैसे मैंने plus equal to इसका मतलब है left side पे आपका operator आज्यीडा आजएगा या readiness operator आजाएगा औरำ right side पे आपका assignment operator आजएगा इस तरह left side पे आपका minus operator है और right side पे आपका compound आज्यीडाईंस हरा रहा है तो ये पॉछ जो है कमपांट assignment operator प्रगे तूर पर यूर रहे हैं आप इसका संटेक्स देख लिखे लिए हैं संटेक्स नों रहता है वेरियाबल उसके बाद ऑपरेटर असाइनमेंट स्टेटमेंट उसके बाद आपकी कोई अक्सप्रेशन आ सकते हैं जैसे मैं कहता हूं इंट n इकल टू टैन है एन की वैली में बजीद 5 को एड़ कर दो और उसको जा रिजल्ट आई उसको देदो एन को तो इसी तरह एन माइनस इकोल तो 5 यह किसके परा बड़ता है n is equal to n minus 5 इसी तरह जैसे यह वाला है तो इसमें के आजाएगा n plus sorry n is equal to n plus 5 अजाएगा n की value 10 है 10 में 5 आड़ करेंगे तो इसी तरह n minus equal to 5 का मतलब है n की value में 5 को minus करो और 10 को sorry n को assign कर दो n की value यह हमें 15 है 15 में 5 minus करेंगे तो वो result कितना आजाएगा 10 आजाएगा 10 5 ने n में sign हो जाएगा n multiply equal to n multiply equal to 5 किसके बराफर होता है n equal to n multiply by 5 10 multiply by 50 50 इसके अड़ कर दे स्टोर हो जाएगा इस तरह n divided by equal to 5 is equal to n equal to n divided by 5 n modulus equal to 5 is equal to n is equal to n modulus 5 के बराबर जाएगा तो यह तो तो इसकी ग्जैंपल आप इसको एक प्रोग्राम आप करते हैं यहाँ पर जैसे मैं करता हूँ n int n is equal to मैं यहाँ इसको value जाता हूँ c out यहाँ पर मैं n की value n equal to n की value जो है ना मैं यहाँ पर show करता हूँ इसको मैं show करता हूँ जैसे देखें कि n is equal to इतना आजाएगा हमरे पास 10 जो है उसकी value जो है ना में show जाएगा N is equal to 10 अब उसके बाद मैं यहाँ पर N plus equal to 5 का लगा C out यह आजाएगा N equal to N की value और यहाँ पर यहाँ पर आजाएगा यहाँ आप ऐसे इसको लेख सकते हैं N plus equal to 5 तो 5 तो यह देखें इसकी value जो है ना वो change हो लेगी N plus equal to 5 की value कतनी आजाएगी 15 हमारे पास value जो हो लेगी इसी तरह अगर आप minus equal to 5 करेंगे तो यह value जो है ना इसकी अप कतनी आजाएगी 10 आजाएगी sorry 5 करेंगे तो यहाँ पर कुमोगे इसी तरह यहां पर इसको आप से रहने जाते हैं इसको एक नई लायन में जाके जो हैना वो कर लेते हैं इसको यहां पे पेस्ट कर देते हैं, इसको यहां भी पेस्ट कर देते हैं, यहां पे मैं माइनस लिख देता हूँ और यहां भी माइनस आजएगा, यहां पे हम इसको मल्टिपलाई शो कर देंगे और यहां भी मल्टिपलाई शो करते हैं, यहां पे डिवाइड आजएगा औ पैटे पैटा जाए और इसको एक दवा और पेस्ट करके यहां पर मॉडलोस वाला साइन जो है न उसको भी हम यहां पर यूज कर रहे हैं अब इसको सेव करके जैसे मैं इसको रून करूंगा तो यह देखें इसका जो रिजल्ट है न हमें जो शो हो रहा है अजीन है यह देखें यह अजीड ने अजएखेटे और अच फिफिटीस से फ्फट्ट करेंगे तो कितना जागा अब फिफ्टीी व करेंगे तो कितना जाएंगा देगा तो यह द था समझने के आपका और आपकी आऊपूठट उन्ध तो आपकी तो यह इस प्रोग्राम को यह आपको शो हो जाएगी तो यह दो था तरिका कार आपका compound assignment operator को यूज करने का तो आज के lecture को यहीं में end करती है हमीद है कि आपको समझा गी होगी फिर भी question को यह मेरेज हो रहा हो तो उसको में डाल दे तो आपको आपको आंसर लाजमी दिया जाएगा तो मेरे चैनल को प्रापर सबस्क्राइब करते रहें ताके मेरी हार आने वाली वीडियो की अपडेट आपको प्रापर बिलती रहें ऑगे पाई लागे